नमस्कार, Rajasthan Samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चेतना। राजस्थान के कोटा संभाग में फसल खराब है। समर्थन मूल्य पर खरीद न होने और लहसुन के दाम नहीं मिलने के कारण इस साल 3 किसानों ने आत्महत्या कर ली है। लेकिन राजस्थान के कृषि मंत्री इस चीज को मानने को ही तैयार नहीं है। उन्होंने अपनी सरकार के समय में किसानों की आत्महत्याओं को दरकिनार करते हुए पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार पर 152 किसानों की आत्महत्या का ठीकरा फोड़ा, जबकि महज 1 सप्ताह पहले ही उन्हीं के सामने मीडिया से बात करते हुए राज्य के गृहमंत्री गुलाबचंद कटारिया ने कांग्रेस सरकार को किसानों की आत्महत्या के मामले में क्लीन चिट देते हुए एक भी आत्महत्या नहीं होने की बात कही थी। सैनी ने कहा कि राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के वक्त एक भी किसान ने आत्महत्या नहीं की है। बीते दिनों कोटा संभाग में जिस किसान की लहसुन के पूरे दाम न मिलने के कारण कर्ज में आकर आत्महत्या की बातें सामने आई थी, उस किसान को कृषि मंत्री सैनी ने किसान मानने से ही साफ इनकार कर दिया। राज्य में एमएसपी पर सरसों, चने और लहसुन की खरीद न होने के सवाल पर कृषि मंत्री ने चुप्पी साध ली। उन्होंने इस सवाल का जवाब देने के बजाय गोलमोल बातें करी। कृषि मंत्री सैनी ने कहा कि लहसुन के दाम न मिलने के बाद जिस व्यक्ति ने आत्महत्या की है, उसने जमीन किराए पर लेकर लहसुन की फसल की थी। उसके पास 1 इंच भी खुद की जमीन नहीं थी, इसलिए उसको किसान नहीं माना जा सकता। हालांकि साथ ही सैनी ने ये भी कहा कि राजस्थान में करीब 80% जनसंख्या किसी न किसी रूप में किसान परिवार से जुड़ी हुई है। ऐसे में प्रत्येक सुसाइड को किसान का सुसाइड नहीं कहा जा सकता। कृषि मंत्री ने कांग्रेस पार्टी पर हमला करते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी पानी की समस्याओं को लेकर प्रदेश भर में मटका फोड़ प्रदर्शन कर रही है, लेकिन कांग्रेस के कार्यकाल में 152 किसानों ने आत्महत्या की थी, उसको लेकर पहले श्वेत पत्र जारी करना चाहिए। जब कृषि मंत्री को बीते दिनों गृह मंत्री के द्वारा दिए गए इस बयान की याद दिलाई गई कि कांग्रेस के कार्यकाल में एक भी किसान ने आत्महत्या नहीं की थी, तो कृषि मंत्री ने कहा कि जांच के तरीके अलग-अलग होते हैं और इसके लिए आईपीसी की धाराओं के तहत पुलिस प्रकरण की जांच की जाती है। उसके बाद ये पता करने का प्रयास किया जाता है कि आत्महत्या करने वाला व्यक्ति किसान था या नहीं, साथ ही कर्ज के कारण किसान ने आत्महत्या की थी या फिर किसी और कारण से। कृषि मंत्री ने सीधे सवाल का सीधा जवाब देने के बजाय तोड़ मरोड़ कर आधा अधूरा जवाब देने का प्रयास किया। इन सब के बीच देखने वाली बात यह है कि जिस तरह से अन्नदाता आंदोलन पे है और मोदी सरकार को कोस रही है, उससे आने वाले चुनावों पर कितना असर पड़ेगा। और अब देखना यह भी होगा कि अपने सबसे बड़े वोट बैंक को सरकार कैसे संतुष्ट करेगी। Rajasthan Samvad में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।